दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे quit India movement. बहुत छोटा सा चैप्टर है, आसान चैप्टर है। icse के लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाऊँगा। क्विट का मतलब होता है छोड़ना, तो इस आंदोलन का मतलब है कि भारत को छोड़ो। अंग्रेज़ों से कह रहे हैं कि अब टाइम आ गया है कि अपना बोरिया बिस्तर बांधो और जाओ हमारे देश को छोड़ के, भारत छोड़ो, गेट आउट। दोस्तों, मैं आपको बताऊं, ये टाइम था सेकेंड वर्ल्ड वॉर का, और इंग्लैंड और जापान दोनों आपस में दुश्मन थे। जापान और इंग्लैंड की लड़ाई हो रही थी आपस में। अब आप कहेंगे कि सर सेकेंड वर्ल्ड वॉर कहाँ से आ गया, हम तो quit India movement पढ़ रहे हैं। यहाँ पर quit India movement के तार जुड़े हुए हैं वर्ल्ड वॉर सेकेंड से और ख़ास तौर से जापान से। मैं आपको बताता हूँ कैसे। अब जापान जो था ना, वो इंग्लैंड की कॉलोनीज़ के ऊपर अटैक कर रहा था। जापान बहुत सारी इंग्लैंड की कॉलोनीज़ के ऊपर अटैक कर चुका था और वो धीरे धीरे हिंदुस्तान की ओर बढ़ रहा था। हिंदुस्तान भी तो इंग्लैंड की कॉलोनी था, इंग्लैंड के ग़ुलाम थे हम लोग, इंग्लैंड की हुकूमत थी हमारी कंट्री पर। तो अब जापान का ख़तरा हमारे सर पर मंडरा रहा था, क्योंकि जापान ने बहुत सारी कॉलोनीज़ को कैप्चर कर लिया था इंग्लैंड की, अटैक किया था इंग्लैंड की कॉलोनीज़ के ऊपर, और उसका अगला निशाना हिंदुस्तान था। अब हमारे लीडर्स ने सोचा कि भैया हम तो बलि के बकरे बनेंगे, इंग्लैंड यहाँ पर है हमारी कंट्री में, तो जापान खामा खा हमारे ऊपर अटैक करेगा। जापान से तो हमारी कोई दुश्मनी है ही नहीं, लेकिन इंग्लैंड यहाँ का राजा बना हुआ है, इसी वजह से जापान हिंदुस्तान के ऊपर अटैक करेगा। तो जापान का ख़तरा टालने के लिए अंग्रेज़ों को यहाँ से भगाना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? अभी मैं थोड़ी देर में आऊँगा इसके ऊपर, समझाऊँगा अच्छी तरह से। सबसे पहले देखते हैं कि quit India movement के क्या क्या कॉजेज़ थे। सबसे पहला कॉज था failure of the Cripps mission. Cripps mission आपका सिलेबस में हट चुका है, लेकिन आपको पढ़ना है कॉजेज़ के बारे में quit India movement के, और कॉजेज़ में सबसे बड़ा कॉज था failure of the Cripps mission. अब अगर आपको failure of the Cripps mission पढ़ना है तो उससे पहले थोड़ा बहुत आपको cripps mission के बारे में पता होना चाहिए, तभी आपके फेलियर समझ में आएगा। पूरा खेल आपको समझाता हूँ दो मिनट में, बिल्कुल आसान लैंग्वेज में। देखो, जापान मैंने आपको बताया कि इंग्लैंड का दुश्मन था और इंग्लैंड की कॉलोनीज़ के ऊपर अटैक कर रहा था। अब जापान एक एक करके इंग्लैंड की कॉलोनीज़ को जीत रहा था, क्योंकि इंग्लैंड की कॉलोनीज़ इंग्लैंड के साथ में नहीं थीं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल मान लो आप मेरे घर में आए, आपने अटैक किया मेरे घर के ऊपर और मुझे मेरे ही घर में लॉक कर दिया, तो क्या मैं आपका साथ दूंगा? नहीं दूंगा ना, मैं तो आपका दुश्मन हो गया। तो ऐसे हमारे साथ हुआ, हिंदुस्तान में अंग्रेज़ आए, हमारे ऊपर अटैक किया और हमें रूल करने लगे, हमें अपने ही देश में ग़ुलाम बना दिया इन लोगों ने। तो भला हिंदुस्तानी कैसे अंग्रेज़ों का साथ दे सकता था? अंग्रेज़ तो हमारे दुश्मन बन गए थे। बिल्कुल ऐसे ही बाकी कॉलोनीज़ में भी हो रहा था, बाकी कॉलोनीज़ भी इंग्लैंड के ख़िलाफ़ थीं। तो ऐसे में जापान बहुत आसानी से कॉलोनीज़ को कैप्चर कर रहा था, क्योंकि वहाँ के लोकल लोग इंग्लैंड के ख़िलाफ़ थे।
दोस्तों, अंग्रेज़ों के ये बात बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गई थी कि अगर हिंदुस्तानी हमारे साथ में नहीं हुए ना तो जापान हिंदुस्तान को भी छीन लेगा। जापान को डिफेंड करने के लिए हिंदुस्तानियों का साथ होना बहुत ज़रूरी है। हिंदुस्तानी हमारे साथ में खड़े होंगे तभी हम जापान को हरा सकते हैं, ये बात समझ में आ गई थी इंग्लैंड के। और इसीलिए इंग्लैंड की सरकार ने सर स्टैफोर्ड क्रिप्स को इंडिया में भेजा ताकि वो हिंदुस्तानियों को मना सके, बहला सके, लॉलीपॉप दिखा के बहला सके। और इसी को कहा जाता है cripps mission. देखो, मैं चाहता तो cripps mission को स्किप भी कर सकता था, आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन मैंने एक मिनट के अंदर आपको cripps mission के बारे में बताया है ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो और आपको समझ में आए कि cripps mission फेल क्यों हुआ था। अगर मैं आपको ये नहीं बताता तो आपके समझ में नहीं आता। अपनी लैंग्वेज में, आसान लैंग्वेज में मैंने आपको समझाया है, उम्मीद है समझ में आया होगा। तो क्रिप्स भाई साहब इंडिया में आके लॉलीपॉप दिखाते हैं, लेकिन हमने लॉलीपॉप लेने से मना कर दिया था। चार रीज़न्स हैं मना करने के। सबसे पहला रीज़न था, क्रिप्स ने हमसे ये वादा किया था कि वो हमें जल्दी ही आज़ादी देंगे। वो कह रहा था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन की बात करेंगे। अब देखो, उस टाइम पर सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, 1942 की बात हो रही है, और उस स्टेज के ऊपर किसी को नहीं पता था कि वर्ल्ड वॉर कब ख़त्म होगा। तो वो हवा में बातें कर रहा था। भाई, अगर मैं आपसे कहूँ कि 10-15 साल के बाद मैं आपका ये काम करूँगा तो आप क्या मानोगे मेरी बात? नहीं मानोगे ना। तो हमें तो नहीं पता कि वर्ल्ड वॉर कब ख़त्म होगा। आप ऐसा क्यों कह रहे हो कि वर्ल्ड वॉर के बाद हम मानेंगे आपकी बात? इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन की बात होगी वर्ल्ड वॉर के बाद। इसके बाद दूसरा सबसे बड़ा ख़तरा ये था कि क्रिप्स ने ये कहा था कि अगर कोई प्रोविंस हिंदुस्तान के नए कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानता तो फिर वो अपने ख़ुद का कॉन्स्टिट्यूशन बना सकता है। प्रोविंस मतलब जहाँ पर ख़ुद की लोकल गवर्नमेंट होती है, जो राज्यों के अंडर होती है। स्टेट समझ लो आप, आसान लैंग्वेज में आप स्टेट समझ लो। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल हैदराबाद का राजा ये कहता है कि भैया मैं कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानता हूँ, मैं तो अपना अलग कानून बनाऊँगा। तो हैदराबाद के राजा को ये इजाज़त होगी कि वो अपना अलग कानून बना सके। समझ में आ रहा है? मतलब गुजरात का कानून अलग हो सकता है, हैदराबाद का अलग होगा, जम्मू कश्मीर का अलग होगा, पंजाब का अलग होगा, बंगाल का अपना अलग कानून होगा। ऐसा करने से तो हमारा देश टूट कर रह जाएगा, सब अपनी अपनी मनमानी करेंगे। आज़ादी के टाइम पर 17 प्रोविंसेस थे हिंदुस्तान में, तो 17 टुकड़े हो जाते हमारे अगर क्रिप्स की बात हम लोग मान लेते। तीसरा रीज़न था कि जो प्रिंसली स्टेट्स हैं ना, मतलब जहाँ पर राजा महाराजा शासन कर रहे हैं, वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव्स को राजा ही चुनेगा, जनता नहीं चुनेगी। जैसे फॉर एग्जांपल हर पाँच साल में इलेक्शन होता है, आपके पेरेंट्स वोट डालने के लिए जाते हैं, आपके एरिया से जिसको भी सबसे ज़्यादा वोट मिलता है वो जीतता है, एमएलए बनता है, मिनिस्टर बनता है। लेकिन यहाँ पर कह रहे हैं कि कोई भी इलेक्शन नहीं होगा, रिप्रेजेंटेटिव को राजा ही चुनेगा।
ऐसा करने से डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई, जनता का कोई रोल ही नहीं रहा, डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई। समझ में आ रहा है? चौथा रीज़न था cripps mission फेल होने का कि क्रिप्स कह रहा था कि जब तक आप लोगों का नया कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनता तब तक आप सभी इंडियन लीडर्स को वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में पार्टिसिपेट करना होगा और वायसराय के हाथों में पूरी ताकत होगी वॉर और डिफेंस से रिलेटेड मैटर्स में। मतलब अगर आसान लैंग्वेज में आपको समझाऊं तो कहना चाह रहे हैं कि वायसराय का कहना मानो, जब तक वॉर चल रहा है चुप करके वायसराय की बात मानो। और क्रिप्स आया भी हिंदुस्तान में इसीलिए था कि वो किसी तरह से मनाए हिंदुस्तानी लीडर्स को, थोड़ा लॉलीपॉप दिखाए, अपनी बातों में उलझाए, ताकि वर्ल्ड वॉर तक सभी हिंदुस्तानियों का साथ उन्हें मिल जाए, अंग्रेज़ों को हमारा साथ मिल जाए वर्ल्ड वॉर तक। तो यहाँ पर इसने कंडीशन को रख दिया कि हमारा साथ दो वर्ल्ड वॉर तक, हमारी बात को मानो, वर्ल्ड वॉर के बाद हम तुम्हारी डिमांड्स को पूरा करेंगे। दोस्तों क्रिप्स के प्रपोज़ल को सभी लोगों ने रिजेक्ट कर दिया था, चाहे वो कांग्रेस हो, मुस्लिम लीग हो, हिंदू महासभा हो, दलित हो, क्रिश्चियन हो, सिख हो, एंग्लो इंडियंस हो, सभी के सभी ने रिजेक्ट कर दिया। यहाँ पर किसी भी ग्रुप को अपना कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था। cripps mission किसी भी ग्रुप के लिए कोई फ़ायदेमंद नहीं था। पहला रीज़न तो हो गया failure of the Cripps mission. दूसरा रीज़न आपको पढ़ना है Japan posed a serious threat to India. जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जापान अटैक कर रहा था ब्रिटिश कॉलोनीज़ के ऊपर। जापान ने शंघाई यानी चाइना में रेड मारी, फिलीपींस में घुस गया, मलेशिया में घुस गया, म्यांमार पर उसने कब्ज़ा कर लिया। इंडिया के आसपास की काफ़ी जगह पर अटैक कर चुका था जापान और अब बारी थी इंडिया की। जापान असम की ओर बढ़ रहा था। अब देखो इस बात से हमारे लीडर बहुत परेशान हो गए। जापान इंडिया के ऊपर अटैक करते ही उसको जीत लेता, क्योंकि यहाँ पर जापान को रोकने के लिए कोई भी नहीं था। जापान अगर हम पर अटैक कर देता हिंदुस्तान पर तो कोई भी नहीं रोक पाता जापान को, बहुत आसानी से इंडिया को जीत लेता वो। और अगर जापान घुस जाता इंडिया में तो फिर हम लोग क्या करते? बड़ा परेशान थे हम लोग। इसका सिर्फ एक ही सॉल्यूशन था कि अंग्रेज़ हमारी कंट्री को छोड़कर भागें। हमारी कोई दुश्मनी नहीं है जापान से, जापान हम पर अटैक क्यों करेगा? अंग्रेज़ों की वजह से करेगा अटैक। तो इसलिए अंग्रेज़ों को निकालना बहुत ज़रूरी है, भगाओ इनको। तो दोस्तों इन्हीं दो मेजर रीजंस की वजह से फेलियर ऑफ cripps mission और जापानीज़ थ्रेट की वजह से क्विट इंडिया रेजोल्यूशन पास हुआ मुंबई में। 8 अगस्त 1942 में पास हुआ रेजोल्यूशन। देखो रेजोल्यूशन पास होना मतलब कांग्रेस की कमेटी बैठी मुंबई में और ज़्यादातर कांग्रेस के मेंबर्स ने कहा कि quit india movement होना चाहिए।
सभी से पूछा गया और ज़्यादातर लोगों ने quit India movement को स्टार्ट करने का कहा, तो फिर रेजोल्यूशन पास हो गया, क्विट इंडिया रेजोल्यूशन। 8 अगस्त 1942 में एक आंदोलन शुरू हो गया। दोस्तों, quit India movement की बात वार्ता में हो चुकी थी जुलाई 1942 में। जुलाई में क्या हुआ, पूरा प्लान बनाया गया, एक स्ट्रेटेजी को बताया गया कि ऐसे ऐसे हम movement को करेंगे, प्लान बनाया गया और 8 अगस्त को वो प्लान सबको सुनाया गया। और जब ज़्यादातर लोगों को प्लान पसंद आया तो फिर वो प्लान पास हो गया, क्विट इंडिया रेजोल्यूशन। और इस वजह से नॉन वायलेंट स्ट्रगल स्टार्ट हो गया, किसी भी तरह की कोई हिंसा नहीं होगी और इस बार हम देश को gandhi जी की लीडरशिप में पूरी तरह से आज़ाद कराएंगे। gandhi जी ने नारा दिया था, करो या मरो, डू और डाई। दोस्तों, अब आपको पढ़ना है impact, significance and consequences of the movement. मैं आपको बताऊं, quit India movement एक बहुत इंपॉर्टेंट लैंडमार्क है इंडिया की आज़ादी के स्ट्रगल में। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपको डॉक्टर बनना है, तो डॉक्टर बनने के लिए पहले आपको टेंथ क्लास में अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। टेंथ क्लास की बहुत इंपॉर्टेंस है। अगर टेंथ क्लास में नहीं पढ़ोगे तो डॉक्टर नहीं बन पाओगे। तो जैसे टेंथ क्लास लैंडमार्क है आपके करियर में इंपॉर्टेंट है, वैसे ही quit India movement आज़ादी के लिए लैंडमार्क था, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है इसने। Quit India movement तीसरा मास movement था। दो movement मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, नॉन कोऑपरेशन movement और सिविल डिसोबीडियंस movement. तीसरा है quit India movement. Quit India movement पूरी तरह से अंग्रेज़ों को हिला के रख दिया, अंग्रेज़ों की जड़ों को हिला के रख दिया quit India movement ने। दोस्तों, Quit India Movement ने बहुत ज़्यादा जोश भर दिया था हिंदुस्तानियों में। हिंदुस्तानी आज़ादी के लिए अपनी जान भी दे सकता था। अब हिंदुस्तानी अंग्रेज़ों से नहीं डर रहा था, उसको अपना देश हिंदुस्तान आज़ाद चाहिए था और आज़ादी के लिए वो अपनी जान को भी कुर्बान कर सकता था। दोस्तों, अब भारत को आज़ाद होने से कोई नहीं रोक सकता था। Quit India Movement ने तेज़ी से काम किया अंग्रेज़ों को बाहर निकालने का। आज नहीं तो कल हिंदुस्तान को आज़ाद होना ही था, लेकिन Quit India Movement ने बहुत तेज़ी से काम किया हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में। दोस्तों, अंग्रेज़ों के इतने सालों के राज में अभी तक Quit India Movement जैसा कोई आंदोलन नहीं हुआ था। इस movement में जवान, बच्चे, बूढ़े, औरतें सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के ऊपर एक प्लेलिस्ट आ रही है, इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करोगे आप तो आपको ICSE history और सिविक्स के सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे बहुत ही आसान लैंग्वेज में। तो जाओ प्लेलिस्ट के ऊपर सारी वीडियोस को देखो, अच्छे मार्क्स लेकर आओ। मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में। जय हिंद।